की जो हमारी क्लास है वो कक्षा बारहवीं अर्थशास्त्र अध्याय नौ, जिसका हम आज दूसरा भाग करेंगे, aagam ki avdharna, concepts of revenue. आज की जो क्लास है प्यारे बच्चों काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की जो क्लास में हम आपको शास्त्र में जो बाजारों के विभिन्न प्रकार हैं उनके बारे में बातें करेंगे और उन विभिन्न बाजार वक्रों में जो आगम वक्र है वो कैसा होता है उसके बारे में सीखेंगे। और क्लास के एंड में हम आगम से संबंधित जो संख्यात्मक प्रश्न है उनको हल करना भी सीखेंगे। तो आज की जो क्लास का जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो है विभिन्न प्रकार के बाजारों में तुलनात्मक अध्ययन। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि बाजार कितने प्रकार के होते हैं। तो प्रतियोगिता के आधार पर बाजार है वो तीन प्रकार के होते हैं। पूर्ण प्रतियोगिता जिसे हम परफेक्ट कंपटीशन के नाम से जानते हैं, एकाधिकार यानी एक आदमी का अधिकार वो होता है हमारा मोनोपोली। थर्ड होता है हमारा एकाधिकारी प्रतियोगिता मोनोप्लास्टिक। एक बाजार और होता है जिसे हम बोलते हैं अल्पाधिकार। तो मुख्यतः हम चार बाजारों में अर्थव्यवस्था में चार प्रकार के बाजार हैं वो पाए जाते हैं। सबसे पहला होता है पूर्ण प्रतियोगिता में हम अध्ययन करेंगे आगम वक्र कैसा होता है। तो ये समझने से पहले हम ये समझेंगे कि पूर्ण प्रतियोगिता होता क्या है। फिलहाल आज की क्लास में हम इनसे सिर्फ थोड़ा सा परिचय लेंगे। तो फर्स्ट है हमारा पूर्ण प्रतियोगिता। पूर्ण प्रतियोगिता क्या होता है? पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की वह स्थिति है जिसमें समरूप वस्तु के बहुत से क्रेता और विक्रेता होते हैं। पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में फर्म केवल बाजार कीमत पर ही अपने उत्पादन का विक्रय कर सकती है। पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में फर्म की प्रत्येक इकाई की विक्रय कीमत है वो समान होती है। तो ये जो मैंने दो तीन पॉइंट अंडरलाइन किए हैं ये हमारी पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की विशेषताएं होती हैं। पहला जो इसकी पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषताएं है कि ये पूरे बाजार में जो वस्तु होती है समरूप होती है, होमोजीनियस होती है। इसका मतलब है कि एक्स विक्रेता के पास जो वस्तु बिक रही है वैसी बिल्कुल सेम टू सेम, बिल्कुल डिटो कॉपी, वो कहता है ना कार्बन कॉपी, वो विक्रेता वाई के पास मिलेगी। वही वस्तु सेम वस्तु विक्रेता जेड के पास मिलेगी। हम किसी वस्तु में ये अंतर नहीं कर सकते कि एक्स विक्रेता की जो वस्तु है वो बढ़िया है या वाई विक्रेता की वस्तु में कोई कमी है या घटिया है। तो पूरे बाजार में बिल्कुल एक जैसी वस्तु बिकती है, ये इसकी मान्यता है, ये इसका गुण। दूसरा होता है बहुत से क्रेता और विक्रेता। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार जो होता है शायद इसी वजह से इसका नाम पड़ा है पूर्ण प्रतियोगिता बाजार, यानी फुल कंपटीशन होता है, बेचने वाले हजारों लाखों, खरीदने वाले हजारों लाखों। ये इस बाजार में बहुत से क्रेता और बहुत से विक्रेता होते हैं।
पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में फर्म केवल बाजार कीमत पर ही अपने उत्पादन का विक्रय कर सकती है। इसको अर्थशास्त्र की भाषा में बोला जाता है कि फर्म है वो प्राइस टेकर होती है। इसको बोला जाता है प्राइस टेकर। फर्म को प्राइस प्राइस टेकर है वो बोला जाता है। मतलब उद्योग ने जो कीमत निर्धारित कर दी, फर्म को उसी कीमत पर माल अपना बेचना पड़ता। यदि वो उससे ज़्यादा कीमत पर माल बेचने की कोशिश करेगी तो एक भी ग्राहक उसके पास नहीं आएगा। ये पूर्ण प्रतियोगिता की मान्यता है। अगली जो बिंदु था पूर्ण प्रतियोगिता का कि जो फर्म की प्रत्येक इकाई की विक्रय कीमत समान रहती है, क्योंकि मार्केट में जो प्राइस होता है उसी कीमत पर फर्म को अपना बेचना पड़ता है, तो हर इकाई है वो बिल्कुल सेम कीमत पर इस पर बिकती है। तो इस वजह से क्या हो जाता है, फर्म का सीमांत आगम और औसत आगम के बराबर होता है। तो पूर्ण प्रतियोगिता में आज मैं आपको एक रूल बता रहा हूँ जो आपको बार बार आगे काम आएगा। पूर्ण प्रतियोगिता में जो कीमत होती है वही उस फर्म का औसत आगम होती है। ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आगे क्या है, वही उसका सीमांत आगम होता है। तो यानी M R equal to A R equal to price. इस बाजार में आगम वक्र ओ एक्स के समानांतर होता है। अब हम इसको एक ग्राफ के माध्यम से सीखते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता के बाजार में जो आगम वक्र है वो कैसे होते हैं। रेखा चित्र में हमने ओ एक्स अक्ष पर उत्पादन को दर्शाया है। ये जो हमारा ओ वाई अक्ष है इस पर हमने आगम को दर्शाया है। तो ये जो हमारा वक्र है ये हमारा फर्म का कीमत वक्र भी है, कीमत वक्र भी है, यही फर्म का औसत आगम वक्र भी है और यही फर्म का सीमांत आगम वक्र भी। तो यानी पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में तीनों वक्र एक ही सरल रेखा में होते हैं जो कि इस ओ एक्स अक्ष के समानांतर होती है। तो फर्म का जो कुल आगम होता है, जिस बिंदु जितना उत्पादन करती है वही उसका आगम वक्र कहलाता है। मान लीजिए फर्म है वो ओ क्यू मात्रा को, को बेचती है तो उसका जो कुल आगम है वो ओ क्यू, मान लीजिए इस बिंदु को हमने नाम दे दिया ए और इस बिंदु का नाम बी, तो ये उस फर्म का कुल आगम कहलाता है। मान लीजिए फर्म है वो क्यू वन इकाइयाँ बेचती है तो फर्म का जो कुल आगम है वो इसका नाम हमने B O Q B, sorry double B double होगा इसका नाम सी, यानी ओ क्यू सी बी। तो संक्षेप में कहें तो फर्म जितनी इकाइयों का विक्रय करती है वही उस फर्म का कुल आगम वक्र को निर्धारित करता है। और जो सीमांत आगम और औसत आगम वक्र है ये हमारे ओ एक्स के समानांतर ऐसे सरल रेखा के है। और इसी वक्र पर, यही वक्र उस फर्म की कीमत को प्रकट करता है, सीमांत आगम को प्रकट करता है और औसत आगम को प्रकट करता है। रेखा चित्र में ओ एक्स अक्ष पर हमने उत्पादन और ओ वाई अक्ष पर हमने आगम को दर्शाया है। ये हमने ओ एक्स पर उत्पादन दिशा तो ओ वाई पर हमने ये आगम को दर्शाया है। रेखा चित्र में सीमांत आगम और औसत आगम डी डी द्वारा दर्शाया गई। ये जो हमारा डी डी वक्र है, इसको हमने, इससे हमने क्या क्या दर्शा दिया, सीमांत आगम और औसत आगम, जो कि ओ एक्स के समानांतर, यानी ये इस ओ एक्स अक्ष के समानांतर होता है, बिल्कुल इसके पैरेलल होता है। रेखा चित्र से ज्ञात होता है कि एक पूर्ण प्रतियोगिता प्रतियोगिता फर्म है वो पाँच रुपये प्रति इकाई की दर से कितना भी उत्पाद बेच सकती है। यदि वो चाहे तो इतना उत्पादन बेच सकती है, क्यू थ्री टू बेच सकती है, या क्यू वन बेच सकती है, या यहाँ पर क्यू फोर भी बेच सकती है, कितना भी उत्पादन बेच सकती है। लेकिन कंडीशन क्या है, पाँच रुपये प्रति इकाई। यदि वो छः रुपये प्रति इकाई पर बेचना चाहती है अपना उत्पादन, यहाँ छः रुपये प्रति इकाई पर, उसकी कुछ भी इकाइयाँ नहीं मतलब बिकेंगी। अगला, अगर वो फर्म चार रुपये पर बेचना चाहती है तो बाज़ार में कस्टमर इतने ज़्यादा हैं, इतने ज़्यादा क्रेता है कि उसका जो फर्म है वो उसकी मांग का सामना नहीं कर पाएगी। वो मतलब कहना मतलब सरल भाषा में कहे तो भाई पाँच मिनट में उसका सारा सामान बिक जाएगा। ये पूर्ण प्रतियोगिता की मान्यता होती है। क्रेता इतने ज़्यादा होते हैं, यदि उसने प्राइस थोड़ा सा भी कम किया, सारे क्रेता उसके पास पहुंच जाएंगे और उसके पास माल बचेगा ही नहीं। वो लंबे समय तक चार रुपये पर माल बेच ही नहीं पाएगी, क्योंकि क्रेता इतने ज़्यादा हैं कि वो उतनी स्पीड से माल बना ही नहीं पाएगी। इसलिए फर्म का औसत आगम तथा सीमांत आगम वक्र पूर्णतया लोचदार होता है। पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म है वो कीमत स्वीकारक होती है, यानी उद्योग में जो कीमत निर्धारित कर दे उसी पर उसको अपना माल है वो बेचना पड़ता है। और ये कीमत स्वीकारक कैसे होता है, ये होता है कीमत संयंत्र द्वारा। थोड़ा सा आपको परिचय दे देता हूँ। कीमत संयंत्र ऐसा मैकेनिज्म, ऐसा सिस्टम है जिसमें मांग वक्र यानी डी डी और सप्लाई वक्र द्वारा किसी भी वस्तु का कीमत है वो निर्धारित होती है। जहां ये दोनों वक्र काटते हैं उसे हम संतुलन बिंदु कहते हैं। तो इस बिंदु पर जो प्राइस निर्धारित होता है वही उस वस्तु का प्राइस होता है, और जितनी ये क्वांटिटी होती है उतने ही वो वस्तु का बिक्री है वो होती है। ये हमारा कीमत संयंत्र होता है जहां ये एक दूसरे को काटते हैं ये बिंदु पर। पूर्ण प्रतियोगिता में कीमत रेखा के नीचे का क्षेत्र है वो कुल आगम को दर्शाता हूँ। अभी मैं आपको एक छोटा सा पॉइंट और बता रहा हूँ जो एग्जाम के लिए आज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप उसको ये चाहे तो अभी अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं कि आगम वक्र का आगम वक्र का लोप हो जाना, ये पेपर में आ सकता है। आगम वक्र का लोप हो जाना क्या होता है? जैसा हमने बताया कि जैसे फर्म है उद्योग द्वारा निर्धारित कीमत जो पाँच है उसके उससे ज़्यादा छः रुपये पर अपना उत्पादन बेचने की कोशिश करती है तो कोई भी उपभोक्ता है उसका सामान नहीं खरीदेगा, तो फर्म के जो आगम सारे शून्य हो जाएंगे। तो इस स्थिति को बोला जाता है आगम वक्रों का लोप हो जाना। लोप का मतलब होता है गायब हो जाना। तो ये केवल पूर्ण प्रतियोगिता में संभव होता है और ये एक नंबर में आपसे पूछा जा सकता है कि आगम वक्र का लोप हो जाना है कि आप क्या समझते हैं। तो इसका जवाब हम लिखेंगे, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में जब फर्म उद्योग से उद्योग द्वारा निर्धारित कीमत से ज़्यादा कीमत पर अपना उत्पाद बेचने का प्रयत्न करती है तो उसका उत्पाद नहीं बिकता, उसकी एक भी इकाई नहीं बिकती, तो फलस्वरूप फर्म का कोई आगम वक्र नहीं होता। इस वजह इसे ही आगम का लोप कहा जाता है। आगे है हमारा एकाधिकार बाजार में आगम वक्र। अब ये एकाधिकार बाजार को समझते हैं, बड़ा आसान है एकाधिकार को समझना। एकाधिकार भाई जिस बाजार में एक आदमी को माल बेचने का अधिकार हो, यानी एक आदमी का अधिकार हो, एक फर्म एक कंपनी उस बाजार की राजा हो, कर्ता धर्ता हो, होली सोली सब कुछ हो, तो वो बाजार कहलाता है एकाधिकार बाजार। एकाधिकार बाजार की वह स्थिति है जिसमें वस्तु का केवल एक ही विक्रेता होता है। इस बाजार में फर्म कीमत निर्धारक होती है, क्योंकि उस उसी उस वस्तु का उत्पादन केवल वही फर्म करती है, इसलिए वह अपनी इच्छा अनुसार कीमत निर्धारण करने की उसे स्वतंत्रता होती है। एकाधिकार बाजार की अवस्था में औसत आगम वक्र और सीमांत आगम वक्र वक्र हैं वो बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरते हुए होते हैं, यानी लेफ्ट टू राइट नीचे की तरफ गिरते हुए होते हैं। तो एक बार पहले इसमें एकाधिकार बाजार की विशेषता को थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, जब हम इस पाठ को पढ़े आपको थोड़ा आसानी से समझ। एकाधिकार बाजार के बारे में पढ़ रहे थे। एकाधिकार नाम से स्पष्ट है कि इसमें एक व्यक्ति को माल बेचने का अधिकार होता है, इसमें केवल एक ही विक्रेता होता है। उदाहरण के लिए अब एकाधिकार बाजार के यदि हम उदाहरण देखें, कुछ समय पहले तक जो रेलवे थी उसका इस रेलवे में एकाधिकार था। अभी तो पिछले एक दो साल से जो निजी कंपनियां हैं रेलवे की उन्हें भी इसकी अनुमति दे दी गई। तो पहले रेलवे का एकाधिकार था, पूरे भारत में रेल रेलें चलाना, पटरियां बिछाना, स्टेशन बनाना, कितना किराया निर्धारित करना है, कितने में माल ढोना है, कितने बजे ट्रेन चलेगी, कब ट्रेन कैंसिल करनी है, तो सब कुछ किसकी मर्जी चलती थी, रेलवे की मर्जी चलती थी। तो ये रेलवे का एकाधिकार की स्थिति थी। वर्तमान में रेलवे को भी निजी क्षेत्र के लिए खोल दिया गया, यानी कुछ एक निजी कंपनियां भी अभी रेलवे के फील्ड में आने के लिए तैयार हैं। इस बाजार में कीमत फर्म है, कीमत निर्धारक होती है। पूर्ण प्रतियोगिता में पढ़ा था कि फर्म कीमत स्वीकारक होती है, लेकिन यहाँ पर कीमत निर्धारक होती है, यानी फर्म अपनी मर्जी से किराया निर्धारित कर सकती है, रेट है वो निर्धारित कर सकती है। निर्धारित क्यों होती है? क्योंकि उस वस्तु, विशेष वस्तु का उत्पादन केवल वही फर्म, वही कंपनी करती है या उस सेवा को केवल वही फर्म देती है, इसलिए उसे उसे अपनी इच्छा के अनुसार कीमत निर्धारण करने की स्वतंत्रता होती है। और इसमें आगम वक्र और औसत आगम वक्र और सीमांत आगम वक्र वो नीचे की तरफ गिरते हुए होते हैं। हम इसको अगले जो हमारी स्लाइड उसमें पढ़ेंगे, फिलहाल हम इसको पढ़ते हैं। इससे अभिप्राय कि यदि एकाधिकारी वस्तु की अधिक मात्रा का विक्रय करना चाहता है तो कीमत कम करनी होगी। इसके विपरीत यदि एकाधिकारी अपनी वस्तु का अधिक कीमत लेना चाहता है तो कम मात्रा का विक्रय कर सकता है। तो अब इसको हम एक ग्राफ से समझते हैं, साथ ही एक तालिका से। एकाधिकार में हमने औसत आगम और सीमांत आगम को इस तालिका से दर्शाया। पहले हम तालिका को देखते हैं। ये बिक्री की गई इकाइयाँ एक, दो, तीन, चार, कीमत भाई दस, ठीक है, दस रुपये प्रति इकाई, नौ, आठ, सात। तो इन इकाइयों पर बिक्री और कीमत को यदि हम गुणा कर दें तो हमारे क्या प्राप्त हो जाएगा? हमें प्राप्त हो जाएगा कुल आगम दस गुना एक दस, दो गुना नौ अठारह, तीन गुना आठ चौबीस। तो ये फर्म का कुल आगम होता है। जबकि सीमांत आगम दस में से पीछे कुछ नहीं, दस का दस, अठारह में से दस घटा देंगे तो आठ, चौबीस में से अठारह गए छः और अट्ठाईस में से चौबीस गए चार। तो सीमांत आगम को हम किसके सहायता से निकालते हैं? कुल आगम की सहायता से निकालते हैं। आप इस बात को ध्यान, जब हम न्यूमेरिक सवाल करेंगे तब हम इसको थोड़ा और अच्छे से समझेंगे। रेखा चित्र में यदि हम ग्राफ में देखें, वही हम ओ एक्स अक्ष पर उत्पादन को दर्शाएंगे, ओ वाई अक्ष पर हम आगम को दर्शाएंगे। हमने पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में देखा था कि जो हमारा आगम वक्र है वो इस ओ एक्स के समानांतर होता है, किसमें? परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में। और इस वक्र पर price equal to A R equal to M R, यानी तीनों बराबर होते हैं, औसत आगम, सीमांत आगम और कीमत बराबर होते हैं। परंतु एकाधिकार में ये जो औसत आगम वक्र और सीमांत आगम वक्र है बाएं से दाएं यानी लेफ्ट टू राइट नीचे की तरफ गिरते हुए होते हैं। ए आर वक्र ऊपर होता है, एम आर वक्र नीचे होता है। ये चीज़ मैं आपको एक बार पहले भी बता चुका हूँ कि जो सीमांत वक्र है, चाहे वो लागत हो चाहे आगम, उसको आगे रहने की आदत है। अगर ए आर वक्र नीचे जा रहा है तो सीमांत आगम उससे आगे चलेगा, यानी उससे ज़्यादा नीचे होगा। अगर तो एम आर को आगे चलने की आदत है, इसको आप रूल की तरह याद कर लीजिए, आपको फिर कंफ्यूजन नहीं होगा। पेपर में कई बार हम ग्राफ बनाने लग जाए, हमें समझ में नहीं आता कि ऊपर ए आर लिखें या एम आर लिखें। तो याद रखिए यहाँ ए आर गिर रहा है तो एम आर उससे ज़्यादा गिरेगा, यदि ए आर ऊपर उठ रहा है तो एम आर उससे ज़्यादा ऊपर उठे।
इसको एम आर को आगे चलने की आदत है। अब इसकी व्याख्या पढ़ते हैं। रेखा चित्र से ज्ञात होता है कि ए आर वक्र और सीमांत आगम वक्र हैं, वो सीधी रेखाएं जो ऊपर से नीचे और बाएं से दाएं गिर रही हैं, यानी ऊपर से नीचे की तरफ आ रही हैं, लेफ्ट टू राइट। एकाधिकार की स्थिति में बिक्री में वृद्धि होने के साथ साथ औसत आगम या कीमत कम होती जाती है। जैसे जैसे अगर फर्म को अपनी बिक्री बढ़ानी है तो उसे कीमत कम करनी पड़ेगी, क्योंकि कुल आगम घटती दर से बढ़ता है, इसलिए बिक्री में वृद्धि के साथ साथ सीमांत आगम है वो कम होता जाता है। एकाधिकार की स्थिति में ए आर वक्र और एम आर वक्र दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं और सीमांत आगम वक्र औसत आगम वक्र के नीचे होता है। ये हम ग्राफ से समझ सकते हैं। अब हम करेंगे हमारे तीसरे बाजार के प्रकार के बारे में, जो कि है एकाधिकारी प्रतियोगिता। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, इसमें दोनों बाजारों के गुण होते हैं, एकाधिकार और प्रतियोगिता। इन दो शब्दों से मिलकर बना है एकाधिकारी प्रतियोगिता। यानी ऐसा बाजार जिसमें कुछ गुण एकाधिकारी वाले हैं, कुछ गुण पूर्ण प्रतियोगिता बाजार वाले हैं, यानी मिला जुला बाजार, उसको हम बोलते हैं एकाधिकारी प्रतियोगिता। अब हम पढ़ते हैं एकाधिकार प्रतियोगिता। पहले तो इसका अर्थ जानेंगे कि एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार होता क्या है, और ये सबसे कॉमन बाजार होता है। यदि हम यदि बाजार को थोड़ा सोचें इन बाजारों के बारे में, तो ये हमें ऐसा लगेगा कि ये बाजार ही हमारे आसपास है, पाया जाता है। क्या होता है ये एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार? बाजार की वह स्थिति है जिसमें किसी वस्तु के बहुत से विक्रेता होते हैं और बहुत से क्रेता होते हैं। तो ये किस बाजार की विशेषता हो गई? परफेक्ट कंपटीशन वाली। परंतु यहाँ पर एक परंतु आ गया, प्रत्येक विक्रेता द्वारा बेची जाने वाली वस्तु में दूसरे की तुलना में विभिन्नता पाई जाती है। भाई हमने ये तो पढ़ा था कि भाई बहुत से विक्रेता और बहुत से क्रेता होते हैं, परंतु हमने ये भी पढ़ा था पूर्ण प्रतियोगिता में वस्तु समरूप होती है, परंतु एकाधिकार में वस्तु समरूप नहीं होती। एक विक्रेता की वस्तु दूसरी विक्रेता की वस्तु से अलग होती है। ये अलग है, ये नाम में, वजन में, रंग में, क्वालिटी में, पैकिंग में, डिजाइन में, मतलब किसी भी तरीके से हो सकता है, परंतु उनमें अंतर है वो अवश्य होता है। यह विभिन्नता वस्तु के वजन, रंग, क्वालिटी, पैकिंग इत्यादि में के रूप में हो सकती है। एकाधिकारी प्रतियोगिता की स्थिति में भी औसत आगम वक्र और सीमांत आगम वक्र बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरते, यानी बिल्कुल उसी की तरह होते हैं हमारे ये नीचे की तरफ गिरते हुए ऐसे। यह वक्र एकाधिकार की स्थिति में पाए जाने वाले वक्रों के समान है, परंतु इन दोनों में एक अंतर है। क्या? एकाधिकारी प्रतियोगिता की अवस्था में ए आर वक्र अधिक लोचदार होते हैं। यह अंतर एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार में स्थानापन्न वस्तु के उपलब्ध होने की वजह से। कैसे?
जैसे हम नहाने के साबुन की बात करें तो हमारे पास कई नाम आते हैं, लाइफ बॉय है, रेक्सोना है, गोदरेज नंबर वन है, हमाम है, लक्स है। ये सारे के सारे क्या है, अलग अलग है सारी चीज़ें। नहाने की साबुन, नहाने की साबुन है सारे, सबकी, सबका प्रोडक्ट क्या है, नहाने की साबुन, परंतु हर एक की दूसरे से अलग। किसी में नीम की खुशबू है, किसी में गुलाब की खुशबू है, किसी में नारियल का तेल है, किसी में सौ नींबुओं की शक्ति है, किसी में कीटाणु मारने की पावर है। तो कहना मतलब हर एक विक्रेता की वस्तु है दूसरे से अलग होती है और ये जो अलगाव है, ये जो विभिन्नता है, रंग, वजन, क्वालिटी, गुण, पैकिंग इत्यादि के आधार पर हो सकता है। तो एकाधिकारी कहाँ होता है? जो एकाधिकार जो विक्रेता होता है उसका अपनी वस्तु पर पूर्ण एकाधिकार है। लक्स नाम से जो साबुन है सिर्फ लक्स कंपनी ही बना सकती है, लाइफ बॉय वाली कंपनी लक्स नाम से साबुन नहीं बना सकती। इसलिए इस बाजार में विक्रेताओं का अपने उत्पाद पर एकाधिकार होता है और वो दूसरों से कंपटीशन करते हैं, तो इसलिए एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार। अब हम इसका वही तालिका और ग्राफ से अध्ययन करते हैं कि इसमें क्या होता है। तालिका वही हमारी सेम है, कोई हमें ज़्यादा अलग से बनाने की जरूरत नहीं। हमारी बिक्री की इकाई है, हमें कीमत दे रखी, कीमत और बिक्री की मात्रा को गुणा करके हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, कुल आगम दो गुना नौ पॉइंट पाँच जैसे उन्नीस, तीन गुना नौ सत्ताईस, और सीमांत आगम है कुल आगम की पिछली इकाई में से घटाकर, यहाँ पर पीछे कुछ भी नहीं है तो इसलिए पहली इकाई का दस, उन्नीस में से दस घटा दिया नौ, सत्ताईस में से उन्नीस घटा दिए आठ और चौंतीस में से सात गए, सत्ताईस गए सात। वक्र की बात करें, यदि हम रेखा चित्र की बात करें तो वही हमने ओ एक्स अक्ष पर उत्पादन को दर्शाया, ओ वाई को हमने आगम में दर्शाया। ये हमारा A R M R, A R वक्र ऊपर होता है, एम आर वक्र नीचे होता है, ये लेफ्ट टू राइट नीचे की तरफ गिरते हुए होते हैं। रेखा चित्र से ज्ञात होता है कि एकाधिकारी प्रतियोगिता में ए आर तथा एम आर दोनों ही कम हो रहे हैं तथा ए आर एम आर वक्र ए आर के नीचे होता है। एकाधिकारी की भांति एकाधिकारी प्रतियोगिता में भी ए आर वक्र और एम आर वक्र का ढलान नीचे की ओर होता है, यानी बिल्कुल ये ग्राफ है एकाधिकारी की तरह होता है। तो मैं आपको इनमें अंतर भी बताऊंगा, परंतु इनमें अंतर यह है कि एकाधिकारी प्रतियोगिता में ए आर और एम आर वक्र एकाधिकारी की तुलना में अधिक लोचदार होते हैं क्योंकि इनका कोई स्थानापन्न नहीं होता। स्थानापन्न का मतलब होता है जब एक वस्तु की जगह दूसरी वस्तु का प्रयोग करना। जैसे आप पेप्सोडेंट टूथब्रश लेने गए, दुकानदार बोला भी यहाँ पर सर आज मेरे पास है वो ख़त्म हो गया, तो हम उसकी पेप्सोडेंट की जगह कोलगेट भी यूज़ कर सकते हैं, पतंजलि भी यूज़ कर सकते हैं और किसी कंपनी का भी प्रयोग कर सकते हैं। जब एक वस्तु की जगह हम दूसरी वस्तु का प्रयोग कर सकते हैं तो उन वस्तुओं को बोला जाता है स्थानापन। स्थानापन जब किसी वस्तु की ऑप्शन अवेलेबल हो तो उसे बोला जाता है स्थानापन। एकाधिकारी तथा एकाधिकारी प्रतियोगिता दोनों में जो एमआर वक्र के नीचे का जो क्षेत्र है फर्म का कुल आगम दर्शाता है। भाई पेपर में ऐसा ग्राफ आ गया कि भाई फर्म का ओ क्यू बिंदु पर कुल आगम दर्शाइए, तो हम क्या करेंगे, इस ओ क्यू से सीधी रेखा है वो ऊपर उठा देंगे और जो क्षेत्र इस एम आर के नीचे तक होगा वो हमारा उस फर्म का कुल आगम कहलाएगा। तो यदि हम इनको नाम दें ओ क्यू ए बी, तो ये फर्म का कुल आगम है। संख्यात्मक प्रश्नों में कुल आगम, सीमांत आगम और औसत आगम को ज्ञात करना। यदि पेपर में हमें क्या दे रखा हो, कुल आगम दे रखा है, तो कैसे ज्ञात करेंगे? औसत आगम ज्ञात करने के लिए कुल आगम को बिक्री की इकाइयों से भाग दे देंगे। तो एवरेज रेवेन्यू निकालना तो कैसे निकालेंगे? टोटल रेवेन्यू को क्वांटिटी से भाग दे देंगे। और सीमांत आगम को ज्ञात करने के लिए कुल आगम की अगली इकाई में से पिछली इकाई को घटा देंगे। यदि हमें सीमांत आगम मार्जिनल रेवेन्यू ज्ञात करना है तो टोटल रेवेन्यू एन माइनस में टोटल रेवेन्यू एन माइनस में वन। मान लीजिए हमने छठी इकाई पर टोटल रेवेन्यू ज्ञात करना, तो जो छठी इकाई पर टोटल रेवेन्यू है उसमें से पांचवी इकाई का टोटल रेवेन्यू घटा देंगे तो हमारे छठी इकाई का रेवेन्यू आ जाए। दूसरा, यदि पेपर में हमें औसत आगम दे रखा हो और पूछ लिया अभी कुल आगम निकालो, आगम निकालो, तो सबसे पहले औसत आगम को उत्पादन की इकाइयों से गुणा करके हम कुल आगम को ज्ञात कर सकते हैं। भाई हमने अभी ये फार्मूला सीखा था A R equal to T R into में क्यू। तो यदि हमें टी आर ज्ञात करना है तो हम इसकी गुणा कर देंगे तो T R equal to A R into में क्यू। तो यदि हमें औसत आगम दे रखा होगा तो उसकी इकाइयों से गुणा करके हम कुल आगम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। और यदि हमें कुल आगम ज्ञात होगा उसके बाद हमसे कुछ भी पूछ, सारी चीज़ें निकाल देंगे। थर्ड है हमारे, यदि प्रश्न में केवल सीमांत आगम दे रखा हो तो सबसे पहले हम कोशिश करेंगे सीमांत आगम की सहायता से कुल आगम को ज्ञात करने की। तो सीमांत आगम की इकाइयों को क्रमशः जोड़ते जाएंगे तो हमें कुल आगम है वो प्राप्त हो। अभी कुल आगम की इकाइयों को घटाने से हमें सीमांत आगम प्राप्त हो जाता है, तो इसको उल्टा चलेंगे तो हमें यह प्राप्त हो जाएगा। तो ये थे हमारे इन तीनों आगमों के रूल है। तो अब हम करते हैं सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट पार्ट हमारी आज की क्लास का, टेबल को सॉल्व करना। प्रश्न में हमें दे रखा है उत्पादन की इकाइयाँ दे रखा है, हमें कुल आगम यानी कि टोटल रेवेन्यू दे रखा है, हमने औसत आगम ज्ञात करना है, हमने सीमांत आगम ज्ञात करना है, यानी एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू को हमने ज्ञात करना। तो औसत आगम, औसत आगम का हमने फार्मूला सीखा था। औसत आगम को ज्ञात करने के लिए कुल आगम को उत्पादन की इकाइयों से या बिक्री की इकाइयों से हम भाग कर देंगे। उत्पादन की इकाई है दस, कुल आगम हमें अलग अलग इकाई को दे रहे। औसत आगम, औसत आगम ज्ञात करने के लिए क्या करो, कुल आगम को इकाइयों से भाग करते चलो तो दस भाग में एक, तो पहली इकाई का हमारा औसत आगम आ गया दस, दूसरी इकाई का चौबीस को भाग किया दो से बारह, तैंतीस को भाग किया तीन से ग्यारह, चालीस को भाग किया चार से, चालीस को भाग किया पाँच से और छत्तीस को भाग किया छः से। ये आ गया हमारा औसत आगम। दूसरा हमें ज्ञात करना सीमांत आगम। सीमांत आगम ज्ञात करने के लिए मैंने बताया था कि कुल आगम की अगली इकाई में से पिछली को घटाते चलो, इससे पहले कुछ भी नहीं है तो ये आ जाएगा पहली इकाई का सीमांत आगम दस का दस। याद रखना पहली इकाई का सीमांत आगम उतना ही होता है। यदि हमें जीरो इकाई दे रखी है तो वहां सीमांत आगम वाले में आएगी डैश। दूसरी इकाई का चौबीस में से हम दस घटाते जाएंगे, घटा देंगे तो ये आ गया फोर्टीन। तीसरी इकाई का तैंतीस में से हम चौबीस घटा देंगे तो यह आ जाएगा हमारा नौ। अगली इकाई का आ जाएगा हमारा सात, उससे अगली इकाई का जीरो और उससे अगली इकाई का माइनस चार। तो ये था हमारा सीमांत आगम को करना। अगला सवाल देखते हैं, ये बेसिक, बिल्कुल बेसिक सवाल था। इस सवाल में हम थोड़ा और दिमाग लगाएंगे। तो इसमें हमने कीमत दे रखी है, मांग दे रखी है, हमने ज्ञात करना है कुल आगम, सीमांत आगम और औसत आगम हमने ज्ञात करना है। भाई ये उस, उस वस्तु की कीमत, ये उस वस्तु की मांग यानी क्वांटिटी, तो कीमत और क्वांटिटी को गुणा कर देंगे तो हमें उस वस्तु फर्म की इनकम है वो प्राप्त हो जाएगी, यानी कुल आगम प्राप्त हो जाएगा। तो ये हो जाएगा दस, अठारह, चौबीस, अट्ठाईस, तीस और तीस, यानी हम इन दोनों की गुणा करते जा रहे हैं तो ये होगा हमारा कुल आगम। और एक बार कुल आगम प्राप्त होगा उसके बाद हमसे कुछ भी निकलवा लो। सीमांत आगम घटाते जाएंगे, पहली इकाई का दस, अठारह में से दस गए आठ, चौबीस में से अठारह गए छः, अट्ठाईस में से चौबीस गए चार, तीस में से अट्ठाईस गए दो और तीस में से तीस गया। अब हम बात करते हैं औसत आगम। औसत आगम ज्ञात करने का हमारा सिंपल सा फार्मूला है, कुल आगम को क्वांटिटी से भाग दे देंगे। तो पहली इकाई का औसत आगम दस को, ये जो हमारा कुल आगम दस, इसको हमने भाग किया क्वांटिटी से, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। यदि आप इस औसत आगम को देखें, आपको एक चीज़ नोट करेंगे कि ये किसके बराबर है, कीमत के बराबर है। तो ये चीज़ हम आपको बता भी चुके हैं कि जो फर्म का जो औसत आगम है वो कीमत के बराबर होता है। ये देखिए इस सवाल में औसत आगम और कीमत हम दोनों बराबर है, तो हैंड्स प्रूव्ड। अब हम कर रहे हैं एक तीसरी टाइप का सवाल जो आपको और थोड़ा सोचने पर मजबूर करेगा। ये है मिसिंग टेबल, और इस टाइप की टेबल आने के आपके सबसे ज़्यादा चांस है। हमें बिक्री की इकाई दे रखी है और बीच बीच में से कहीं कुल आगम दे दिया, कहीं हमें औसत आगम दे दिया, कहीं हमें सीमांत आगम दे दिया। अब इस टेबल को पूरी हम कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? सिंपल तरीका, हमें जो दे रखा है उसकी सहायता से हम बाकियों को ज्ञात करेंगे। मैंने आपको एक गोल्डन रूल बता रखा है कि सबसे पहले किसी तरह कोशिश करके कुल आगम को ज्ञात कर लो, उसके बाद बाकी सारे आते जाएंगे। तो कैसे ज्ञात करेंगे? पहली इकाई का कुल आगम इसने हमें दे रखा है, दूसरी इकाई का औसत आगम दे दिया, बाकी मिसिंग है। तीसरी इकाई का इसने हमें सीमांत आगम दे दिया, चौथी इकाई का फिर इसने कुल आगम दे दिया, औसत आगम मिसिंग, सीमांत आगम मिसिंग, उसके आगे इसने ये सवाल को करे कैसे, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा हमने। सिंपल है, जो चीज़ दे रखी है उसको पकड़ लो और जो चीज़ मिसिंग है उसको हम कैलकुलेट कर लेंगे। पहली इकाई का औसत आगम देखें, कुल आगम, कुल आगम हमें पता है, औसत आगम और क्वांटिटी की गुणा करके निकाल सकते हैं। औसत आगम यदि मिसिंग हो तो कुल आगम को क्वांटिटी से भाग कर सकते हैं। पहली इकाई का कुल आगम हमें दे रखा है दस, तो औसत आगम कितना होगा, दस से इकाइयों को भाग दिया तो औसत आगम हो गया हमारा दस। दूसरी इकाई का इसने हमें औसत आगम दे रखा है, कुल आगम नहीं दे रखा, तो कुल आगम ज्ञात करना तो हम क्या करते हैं, ये वाला फार्मूला, औसत आगम को क्वांटिटी से गुणा कर देंगे तो नौ दूनी अठारह। तीसरे सवाल में ना तो ये ना ये कैसे ज्ञात करें, हम सीमांत आगम को लेके आते हैं। पहली इकाई का सीमांत आगम दस, दूसरी इकाई का सीमांत आगम अठारह में से दस घटा देंगे तो हम आ गया हमारा आठ। तीसरी इकाई का इसने हमें सीमांत आगम दे रखा है, तो हमने बताया था कि सीमांत आगम को यदि हम क्रमशः जोड़ते जाएं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कुल आगम आ जाएगा। अठारह में हम क्या जोड़ देंगे, छः, तो अब इसको चेक कर लो, चौबीस में से अठारह घटाएंगे तो सीमांत आगम हमारा छः ही तो आएगा। ये भी होगा औसत आगम चौबीस को तीन से भाग किया तो ये आ गया हमारा औसत आठ। तीसरा सवाल, कुल आगम दे रखा तो दिक्कत ही नहीं, औसत आगम ज्ञात करने के लिए अट्ठाईस को चार से भाग किया सात, सीमांत आगम चौबीस अट्ठाईस में से चौबीस घटा दिए।
चार। अब यहाँ पे फिर कंफ्यूज हो गया, ना तो हमें कुल आगम दे रखा ना हमें औसत आगम दे रखा, मिसिंग है चारों। तो फिर से हम क्या पकड़ेंगे, आगम अट्ठाईस में से दो जोड़ देंगे तीस, तीस में से जीरो जोड़ा औसत आगम, तीस को भाग किया पाँच से छः, तीस को छः से भाग किया पाँच। अब एक सवाल और, पेपर में इस टाइप के सवालों के आपकी मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट। एक जोहरी तीन पायल को बारह हजार रुपये प्रति पायल की दर से बेच सकता है। यदि वह चार पायल बेचता है तो उसका सीमांत आगम दस हजार पाँच सौ होता है, तो चार पायल को किस कीमत पर बेच सकता है? तो यानी हमने चार पायलों की कुल कीमत है वो ज्ञात करनी है, तो ये कुल कीमत ही उसका क्या होगी, कुल आगम हमने चार पायल का जो पायल यानी पा, पाजेब होती है उसका कुल आगम हमने ज्ञात करना। तो हम देखते हैं हमें क्या क्या दे रखा है। क्वांटिटी कितनी, तीन, और प्रति पायल, प्रति पायल यानी कि एवरेज रेवेन्यू कितना, बारह हज़ार तीन पायल का, तो तीन पायल से हमें कुल रेवेन्यू कितना मिलेगा, बारह हज़ार, यानी तीन पायल बेचकर उसको कितना पैसा मिलेगा, छत्तीस हजार रुपये। थोड़ा समझना इस पॉइंट को। अब ये आगे बोल रहा है कि ये जो चार पायल बेचता है तो उसका सीमांत आगम है वो दस हज़ार पाँच सौ होता है। उसका जो चौथी पायल जो उसने बेची उसका तीन का तो जो कुल आगम इतना, चौथी का जो सीमांत आगम है वो दस हज़ार पाँच सौ होता है। वो बताइए कि चारों पायलों को किस कीमत पर बेचेगा, तो ये हो जाएगा छियालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। बिल्कुल आसान है। एक सौ एक दो सवाल और करते हैं, उसको थोड़ा और आसानी से समझ में आ जाएगा आपको। ये देखिए, ये दो सवाल और हैं और आज की क्लास के हमारे ये लास्ट सवाल हैं। एक उत्पादक द्वारा किसी वस्तु की पांच इकाई बेचने पर कुल आगम पचास होता है। जो जो हमें दे रखा है वो हम लिखते जाएंगे। क्वांटिटी कितनी है, पाँच, कुल आगम ये टी आर कितना है, पचास। तो ये बोला यदि छः इकाई बेचने से उसका कुल आगम अट्ठावन हो जाए तो सीमांत आगम ज्ञात कीजिए। हमने ज्ञात क्या करना है, सीमांत आगम। भाई पांच इकाइयाँ बेचकर वो प्राप्त करता है पचास रुपये, छः इकाइयाँ बेचकर वो प्राप्त करता है अट्ठावन रुपये। सीमांत आगम हमने ज्ञात करना है तो वही अगली इकाई में से पिछली इकाई को घटा दो। और वैसे भी फार्मूला है एम आर का कि टी आर एन माइनस में टी आर एन माइनस में वन, तो M R T R N यानी छठी इकाई पर एम आर कितना, टी आर अट्ठावन, पांचवी इकाई पर कितना पचास, तो छठी इकाई का जो मार्जिनल रेवेन्यू कितना हो गया आठ, तो आंसर हो गया आठ रुपये। एक सवाल और देखते हैं, और मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पेपर में आपका ये most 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 important question है, ये पेपर में आपको रखा मिलेगा इस टाइप के सवाल। बारह मोबाइल बेचने से एक फर्म का कुल आगम बासठ हजार पाँच सौ।
तेरहवें मोबाइल का सीमांत आगम है वो पिचहत्तर सौ रुपये है, तो फर्म का कुल आगम ज्ञात कीजिए। क्वांटिटी कितनी? बारह। कुल आगम कितना? बासठ हजार पाँच सौ। तेरहवें मोबाइल का हमें क्या दे रखा है? एम आर दे रखा है कितना? पिचहत्तर सौ। हमने क्या ज्ञात करना है? कुल आगम फर्म का तेरह इकाइयों पर ज्ञात करना। इसको थोड़ा टेबल के रूप में समझ में, तो ये एक मोबाइल बेचा कुछ उसका आगम हुआ, दो बेचे, इस तरह से तीन हुए, इस तरह से फर्म ने बारह मोबाइल बेच दिए तो उसका जो कुल आगम है वो बासठ हज़ार पाँच सौ आ गया। देखो इसको मैं एक टेबल के रूप में समझा रहा हूँ इस सवाल को। ये फर्म ने बारह मोबाइल बेचे, एक दो तीन चार और मान लीजिए ये हो गए बारह। क्या क्या दे रखा है इसने हमें? कुल आगम, कुल आगम ये उसका कुछ होता गया होता गया, बारहवें फोन पर कितना हो गया? बासठ हजार पाँच सौ। उसके बाद इसने क्या दे रखा है? तेरहवें मोबाइल फोन का कुल आगम हमें नहीं पता, लेकिन इसने हमें क्या दे रखा है? मार्जिनल रेवेन्यू। तेरहवीं इकाई का मार्जिनल रेवेन्यू कितना है? पिचहत्तर सौ रुपये। तो कुल आगम कितना होगा? इसको जोड़ देंगे, ये हो जाए बासठ हज़ार पाँच सौ जमा पिचहत्तर सौ, सत्तर हज़ार रुपये, रुपये सत्तर हज़ार। तो प्यारे बच्चों ये थी हमारी आज की क्लास। आज की क्लास में हमने काफ़ी कुछ सीखा, रेवेन्यू बाजार के बारे में सीखा, विभिन्न बाजार वक्रों में हमने आगम वक्रों में सीखा, और सबसे मेन जो हमने किया न्यूमेरिक सवाल। एज यूजुअल मैं आपको एक ही बात कहूँगा, आप सभी घर में स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने पढ़ाई में व्यस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।